Hello friends, good evening. स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। तो सबसे पहले आप फटाफट ये बताइए कि आप लोग कैसे हैं। फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए और इसका जवाब दीजिए कि आप लोग कैसे हैं। तो आज की इस वीडियो में देखिए हम लोग ट्वेल्थ क्लास के लिए 100 मार्क्स हिंदी का टेस्ट लेंगे, जो आपके फाइनल board परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। और देखिए इस टेस्ट में काफ़ी महत्वपूर्ण 20 VVI objective प्रश्न रहेगा। तो आपको करना है कि आपको 20 में से 20 प्रश्न को सही करना है। और देखिए अगर आपका 20 में से 15 प्रश्न भी सही हो जाता है तो समझ लीजिए कि आपका तैयारी बहुत ही बढ़िया चल रहा है। और वीडियो के लास्ट में आपको ये ज़रूर बताना है कि आपका 20 में से कितना प्रश्न सही हुआ। और देखिए हमारे वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, तो आप लोग अभी तक ऑनलाइन टेस्ट नहीं दिए हैं तो क्लास ख़त्म होने के बाद प्लीज़ आप लोग जाके ऑनलाइन टेस्ट दे दीजिए। और वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि आप लोग कहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए 100 मार्क्स हिंदी का आज नोट्स डालेंगे तो क्लास ख़त्म होने के बाद हम बता देंगे कि आप लोग को 100 मार्क्स हिंदी का नोट्स कहाँ से डाउनलोड करना है। देखिए नोट्स में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब प्रश्न रहेगा, इसलिए आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि लास्ट में ही हम बताएंगे कि इसका नोट्स आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और देखिए सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन आता है यानी घंटी का निशान आता है उसको दबा के आप ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और प्लीज़ आप हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और देखिए ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर, आप अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। देखिए पहला नंबर प्रश्न है कि उसने कहा था कहानी के कहानीकारक कौन है। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और देखिए जो इसमें 20 प्रश्न है, ये 20 प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं, इसलिए आपको कोशिश करना है कि आपका 20 में से 20 प्रश्न सही हो। देखिए पहला नंबर प्रश्न है कि उसने कहा था कहानी में कहानीकारक कौन है। तो देखिए उसने कहा था कहानी में कहानीकारक कौन है, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी हैं, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। देखिए दो नंबर प्रश्न है कि हार जीत कैसी कविता है। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है देखिए व्यंग्य कविता है कि ऑप्शन बी है देखिए गद्य कविता है कि ऑप्शन सी है देखिए अकविता है कि ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पे आपको ये बताना है कि हार जीत जो है कैसी कविता है, तो आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि हार जीत कैसी कविता है। तो देखिए हार जीत कैसी कविता है तो गद्य कविता, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। देखिए तीन नंबर प्रश्न है कि उसने कहा था कैसी कहानी है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि उसने कहा था कहानी कैसी है। तो देखिए उसने कहा था कहानी कैसी है ये पहले आप लोग बताइए, उसके बाद हम इसका आंसर बताएंगे। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए और इसका जवाब दीजिए कि उसने कहा था कहानी कैसी है। तो देखिए उसने कहा था कहानी कैसी है तो युद्ध विरोधी है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। देखिए चार नंबर प्रश्न है कि तत्व पुरुष किसकी रचना है। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और ये वीवीआई प्रश्न है और ये प्रश्न आपके फाइनल board परीक्षा में पूछा जा सकता है। देखिए आपसे पूछा गया है कि तत्व पुरुष किसकी रचना है, यानी तत्व पुरुष के रचयिता कौन है। तो आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए कि तत्व पुरुष के रचयिता कौन है। तो ये देखिए जो तत्व पुरुष है वो किसके द्वारा रचित है, तो अशोक वाजपेयी के द्वारा रचित है। इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए आप अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। देखिए हम आपका टेस्ट ले रहे हैं जिसमें सौ मार्क्स हिंदी से काफ़ी मज़ेदार बीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं और ये प्रश्न ऐसा है जो हम आपको बार बार पढ़ा चुके हैं, तो आपको एक भी प्रश्न को गलती नहीं करना है, आपको बीस में से बीस प्रश्न सही करना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पे कि सृष्टि का विलोम है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि सृष्टि का विलोम क्या होता है। देखिए धरती बाग होता है कि बगान होता है कि प्रलय होता है कि मिटाना होता है। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए और इसका जवाब दीजिए कि सृष्टि का विलोम क्या होता है। तो देखिए सृष्टि का विलोम क्या होता है, तो प्रलय होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। देखिए छः नंबर प्रश्न है कि पुरस्कार का विलोम है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि पुरस्कार का उल्टा क्या होता है। देखिए दंड होता है कि परिश्रमी होता है कि सम्मान होता है कि अपमान होता है। तो आप लोग फटाफट बताइए कि पुरस्कार का विलोम क्या होता है। तो देखिए पुरस्कार का विलोम क्या होता है, तो दंड होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। देखिए सात नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए सात नंबर प्रश्न है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की रचना कौन सी है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि इनमें से जो ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की रचना है वो कौन सी है। देखिए उसने कहा था है कि जूठन है कि प्रगति और समाज है कि रोज है। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए और इसका जवाब दीजिए कि ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना कौन है। तो देखिए ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की रचना कौन है, तो जूठन है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए आपको 20 में से 20 प्रश्न सही करना है, क्योंकि ये सारे प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं, तो आपको 20 में से 20 प्रश्न सही करना है और आपको लास्ट में हमको ज़रूर बताना है कि आपका 20 में से 20 प्रश्न सही हुआ। और देखिए आप हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। देखिए आठ नंबर प्रश्न है कि दलित साहित्य सौंदर्य शास्त्र के रचनाकार कौन है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए ये प्रश्न आपके फाइनल board परीक्षा में पूछा जाएगा।
आपको बताना है देखिए कि दलित साहित्य सौंदर्य शास्त्र के रचनाकार कौन है। तो देखिए दलित साहित्य सौंदर्य शास्त्र के रचनाकार कौन है, तो ओम प्रकाश वाल्मीकि जी है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। देखिए नौ नंबर प्रश्न है कि प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ। यहाँ पे आपको ये बताना है कि प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था। तो देखिए प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था, तो देखिए उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए आपको ऑनलाइन टेस्ट देने अगर नहीं आता है तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, हम बताएंगे आप लोग को कि ऑनलाइन टेस्ट आप कैसे दे सकते हैं। देखिए और आपको एक बात बताते हैं कि हम आज नोट्स डालेंगे सौ मार्क्स हिंदी के चैप्टर वन का, जिसमें देखिए तीस वी वी आई ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा और सात से आठ सब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा। तो आप लोग को उस नोट्स को कैसे डाउनलोड करना है ये हम आपको लास्ट में बताएंगे, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। देखिए दस नंबर प्रश्न है कि तुलसीदास के रचयिता कौन है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि तुलसीदास के रचयिता कौन है। तो देखिए तुलसीदास के रचयिता कौन है, तो सूर्यकांत त्रिपाठी है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है देखिए यहाँ पे कि पलटन का विदूषक कौन था। यहाँ पे आपको ये बताना है कि पलटन का विदूषक कौन था। देखिए ऑप्शन ए हजारा सिंह, ऑप्शन बी है मुख्तार सिंह, ऑप्शन सी है वजीरा सिंह, ऑप्शन डी है कुलदीप सिंह। तो आप लोग फटाफट पहले इसका जवाब दीजिए कि पलटन का विदूषक कौन था। तो देखिए पलटन का विदूषक कौन था, तो वजीरा सिंह था, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न है बारह नंबर। देखिए बारह नंबर प्रश्न है कि उर्वशी किसकी रचना है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि उर्वशी किसकी रचना है। तो देखिए उर्वशी किसकी रचना है, तो रामधारी सिंह दिनकर की रचना है उर्वशी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। देखिए तेरह नंबर प्रश्न व्याकरण से है। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है कि घुड़सवार में कौन सा समास होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि घुड़सवार में कौन सा समास होता है। तो देखिए घुड़सवार में कौन सा समास होता है, तो तत्व पुरुष समास होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और देखिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। देखिए चौदह नंबर प्रश्न है कि उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई। देखिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है और ये प्रश्न आपके board परीक्षा में लगभग पूछा जा सकता है।
इसलिए ये प्रश्न आपको याद होना चाहिए। देखिए आपको बताना है कि उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई। देखिए 1913 ईस्वी में कि 1912 ईस्वी में कि 1915 ईस्वी में कि 1900 ईस्वी में। तो यहाँ पे आपको जवाब देना है कि उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई थी। तो देखिए उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई थी, तो 1915 ईस्वी में हुई थी, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न है कि दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो दिनकर जी है वो किस लिए प्रसिद्ध है। देखिए ऑप्शन है साहित्य रचना के लिए, ऑप्शन बी है देखिए संगीत के लिए, ऑप्शन सी है मूर्ति निर्माण के लिए, ऑप्शन डी है उपन्यास लेखक के लिए। आप लोग जवाब दीजिए इसका कि दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध है। तो देखिए दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध है, तो साहित्य रचना के लिए प्रसिद्ध है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। देखिए सोलह नंबर प्रश्न है कि संख्यावाचक विशेषण है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि संख्यावाचक विशेषण कौन सा है। तो देखिए सौ में संख्या का बोध हो रहा है तो यही होगा। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए संख्यावाचक विशेषक में संख्या का बोध होता है, इसलिए देखिए सौ में संख्या का बोध हो रहा है। देखिए नया में तो नहीं हो रहा है संख्या का बोध, थोड़ा में भी नहीं हो रहा है, कौन आदमी जा रहा है इसमें भी संख्या का बोध नहीं हो रहा है। देखिए संख्या का बोध किसमें हो रहा है, तो सौ में हो रहा है, इसलिए राइट आंसर सौ हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए सत्रह नंबर। देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि अशोक वाजपेयी की माँ का नाम क्या था। यहाँ पे आपको ये बताना है कि अशोक वाजपेयी थे, उनकी माँ का नाम क्या था। तो फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइए कि अशोक वाजपेयी की माँ का नाम क्या था। तो देखिए अशोक वाजपेयी की माँ का नाम क्या था, तो निर्मला देवी थे, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए ये बीस प्रश्न जो हम आपका टेस्ट ले रहे हैं, ये प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं, इसीलिए आपको बीस में से क्या करना है, बीस प्रश्न सही करना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है देखिए कि फ्री प्रेस के मालिक कौन थे। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो फ्री प्रेस था उसके मालिक कौन थे। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए और इसका जवाब दीजिए कि फ्री प्रेस के मालिक कौन थे। तो देखिए फ्री प्रेस के मालिक कौन थे, तो सदानंद जी थे। यहाँ पे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है कि हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी है। देखिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है और देखिए ये प्रश्न आपके फाइनल board परीक्षा में पूछा जा सकता है, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये प्रश्न अगर आपको याद ना हो उसे आप लोग क्या कीजिएगा कि याद कर लीजिएगा। देखिए आपको बताना है कि हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी है। तो देखिए हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी है, तो उसने कहा था, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न बीस नंबर।
देखिए 20 नंबर प्रश्न है कि रोज इनमें से क्या है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि रोज इनमें से क्या है, निबंध है कि कहानी है कि उपन्यास का अंश है कि आलोचना का अंश है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि रोज इनमें से क्या है। तो देखिए रोज क्या है, कहानी है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए हम आपको 100 मार्क्स हिंदी का 20 प्रश्नों का टेस्ट ले चुके हैं, तो आप लोग फटाफट ये कमेंट करके बताइए कि आपका 20 प्रश्नों में से कितना प्रश्न सही हुआ। और देखिए आपको 20 में से 20 प्रश्न सही करना था, क्योंकि ये 20 प्रश्न हम आपको कई बार पढ़ा चुके हैं, तो उम्मीद करते हैं कि आपका 20 में से 20 प्रश्न सही हुआ होगा। और देखिए जो प्रश्न इसमें से याद ना हो उसे आप लोग याद कर लीजिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकन आता है उसको दबा के आप ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन पहुंचता रहे आपके पास। और आप अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं और इसका पीडीएफ आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और आज देखिए हम 100 मार्क्स हिंदी का चैप्टर 1 का नोट्स देंगे, जिसमें देखिए 30 VVI objective प्रश्न रहेगा और देखिए 5 से 7 सब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा। चैप्टर 1 का नोट्स दे रहे हैं हम आपको, तो आपको ये बता रहे हैं कि इसको आप लोग कहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं कि आप लोग कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले क्या कर रहे हैं, आपको अपना मोबाइल फ़ोन ओपन करना है और इसके सर्च बार में लिखना है। देखिए अपना मोबाइल ओपन करना है। देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में गूगल या क्रोम होता है तो उसको ओपन करना है। उसके सर्च बार में लिखना है, देखिए ask board डॉट इन, जैसे हम लिख रहे हैं देखिए A S K B O A R D ask board देखिए डॉट इन। यहाँ पे हम ask board डॉट इन लिख के क्या करेंगे, सर्च कर देंगे। देखिए जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे ask board होम लिख के ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, सिंपली इसी पे क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ask board का ऑफिशियल यहाँ पे चालू हो जाएगा। तो अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो देखिए यहाँ पे लिखा है डेली टेस्ट, आपको क्या करना है इसी पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे इतना सारा टेस्ट खुल के ओपन हो गया। तो आपको लाइव टेस्ट अगर देना है तो सबसे ऊपर वाला टेस्ट देना है। तो देखिए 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 लिखा है यहाँ पे क्लास ट्वेल्व भौतिकी का लाइव टेस्ट। ये आपको क्या करना है, इसी पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे एक पेज खुल के ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे देखिए यहाँ पे टेस्ट है, यहाँ पे लिखा है देखिए क्लास ट्वेल्थ भौतिकी का लाइव टेस्ट। यहाँ पे स्टार्ट का बटन है, आपको इसी पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ से यहाँ पे आपका नाम पूछेगा तो आप लोग अपना नाम डाल दीजिएगा। जैसे मैं कोई भी नाम डाल देता हूँ, जैसे मैं राहुल डाल देता हूँ, जैसे मैं राहुल डाल दिया और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट कर दिया। तो देखिए यहाँ पे मैं राहुल डाल देता हूँ, देखिए राहुल रा देखिए मैं यहाँ पे राहुल डाल के यहाँ पे नेक्स्ट कर दिया। जैसे ही नेक्स्ट करूँगा देखिए यहाँ पे देखिए टेस्ट हमारा ओपन हो गया। और देखिए 10 मिनट का टाइम होता है और आपको 10 मिनट में 20 प्रश्न सोल्व करना रहता है। तो ये बहुत ही अच्छा है आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए, क्योंकि ये आप लोग डेली डेली अगर टेस्ट देंगे तो आपका टेस्ट में हैबिट बना रहेगा, एग्जाम देने का प्रैक्टिस रहेगा। तो आप लोग जब जाएंगे एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कब इतना सारा ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर दिए। इसीलिए आप लोग क्या कीजिए, दिन भर में 3 से 4 बार आइए और ये सारा टेस्ट दीजिए, लाइव टेस्ट दीजिए, उसके बाद ये सब भी टेस्ट दीजिए, क्योंकि आपका हैबिट बना रहेगा। तो चलिए हम आपको ये बताते हैं अब कि आप कहाँ से नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए जब ask board डॉट इन लिख के आप सर्च करेंगे उसके होम पे आएंगे। जैसे ही आप होम पे आएंगे तो आपको क्या करना है, सिंपली नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे एजुकेशन पे आना है आपको। तो देखिए यहाँ पे हम कल का पोस्ट डाले हैं class 12 physics PDF download. तो कल का डाउन पीडीएफ अगर आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ही एक लिखा हुआ आएगा class 12th Hindi chapter 1 notes, वहाँ पे लिखा होगा यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, उसी पे आपको सिंपली क्लिक करना है। हम अभी डालते हैं उसको क्लास ख़त्म होने के बाद। तो देखिए आप जैसे ही उस पर ऐसे क्लिक करेंगे तो ऐसा ही एकदम सेम टू सेम खुल के ओपन होगा। तो उसमें भी नीचे आना है ऐसे ही, और ऐसा टेबल भी दिखाई देगा आपको। तो वहाँ पे लिखा होगा कि 100 marks Hindi chapter 1 note objective subjective, यहाँ पे लिखा होगा। तो आपको क्या करना है, उसके सामने क्लिक here लिखा होगा, क्लिक पे डालना है। और ऐसे ही देखिए पीडीएफ टाइप में नोट्स खुल के ओपन हो जाएगा। जैसे ही ओपन होगा यहाँ पे देखिए, देखिए खुल रहा है अभी, देखिए यहाँ पे खुल गया। ऐसे ही नोट्स खुल जाएगा। देखिए आपको नोट्स डाउनलोड करना है तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोग दबा के सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोग ऐसे नोट्स डेली आके डाउनलोड कर सकते हैं। आपको, आप लोग क्या कीजिएगा, जब भी, जब भी क्लास हो तभी आइएगा और यहाँ से आप लोग अपना नोट्स डाउनलोड करके लेके चले जाइएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं ऐसे ही अगली वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.